तो हमारे साथ जो भचन गाय किशन भगत हमारे साथ जूर रहे किशन भगत जी आपका बहुत स्वागत है जुनता टीवी में जैश्री माकाल जैश्री राम सभी को किशन भगर जी पुरा देश राम में हो चुका है हर किसी के जुबाव पर एक ही नाम है वो राम, श्री राम और राम आपने भी भगवान राम के लिए कुछ भजन गाये हैं मैं चाहती हूँ कि मेरे दर्शकों तक अपनी भजन को पहुचाए जी जी जरूर सभी के जुबाव पर राम का नाम जैसे आज है वैसे हमिसा होना चाहिए और सभी को पुरे वीश्व को मेरी ओर से अर्दिक अर्दिक बदाई शुकाना है और आज हम लोग आज हमें केसी पीड़ी बनने जा रहे हैं जो इस एतियासिक अउसर को देख पा रहे हैं हम सब कुछ नसीब है हमें सभी को प्रभु का धन्यवाद करना चाहिए और भजन की बात रहे तो अभी थोड़े दिन पहले हमारे चैनल के माध्यम से एक भजन आया है राम राज जिसको आज के दिन में 20 लाग लोगों ने सुना है सिल्प आज के ही दिन में तो मैं उसी भजन के माध्यम से बाबा को आप सभी को रहे जाना चाहता हूँ कि वह बजने ज़ा ओ हो मुझी को तो बस राम राजी ही चाहिए मूझी को तो बस राम राजी चाहिये ओ मेरे राम जी की अलाव ही चाहिए आप Hurricane भगग जी आज जिस तरह से आपने बहुत आच्छा सुनाया सोंग आप जो भजन आगे का आपका प्रोग्राम क्या है किस तरह से आप राम जी को लेकर आगे अपना भज़न गाना चाहते हैं और क्या आपका प्लान है वो चाहते हूं कि आप दर्शकों के साथ एक बास्ताजा करें हाजी जो घड़ी को हम लोग देख रहे हैं उसी को हम लोग ने इसमें विस्तार से बताया है कि गर्व से सारे सनातनी का अब है सीनातन गया ओ बधाई हो पूरे विस्तार को मेरे राम का मंदिर बन गया खिशन भगत जी ये प्रेणा कहां से मिली आपको कि आपको भजन ही गाना है क्योंकि आज का जो युवा है वो पॉप सौंग और अधर सौंग भे उनका मन लगता है आपको ये प्रेणा कहां से मिली प्रेणा तो सुरू से भगती में मन रहा है भजने में मन रहा है और जो माता जी थी हमारी वे भजन बहुत पसंद करती थी गाती थी नाना जी वगेरा तो वहीं से प्रेणा मिली है किशन भगत जी हाजी आपको इंदोर के इंदोर के आपको कलाश भगत कहा जाता है आपको आखिर कलाश भगत क्यों कहा जाता है और आप कुछ राम जी के लिए आज और कुछ सुनाना चाहें हाँ जी देखो जनता का प्यार ये तो कोई केलाज भगत कहता है कोई किरश्न भगत कहता है कोई किशन भगत कहता है तो ये तो भाई सरीर का नाम हुआ ये सरीर का नाम हुआ बाकि मन तो भजने में ही है जी, किशन भगत जी, आज पूरा देश जो है, पूरा विश्व जो है, प्रदेश है, आज लोग दिवाली बना रहे हैं, दिप ओत्सों कर रहे हैं, आज का आपका प्लान क्या है, आप किस तरह से इसको मना रहे हैं? जी, आज हम लोग चतिसगर में हैं, अंबिकापूर में, और यहां पर एक लाग द्वी प्रजुलित के जा रहे हैं, तो हम भी उसमें एक चूटा सा हिस्ता है, और ही पर एक स्टेडियम में प्रोग्राम भवियायोचन रखा गया है, तो उसी में भजनों के माध्यम से बाब इसको भी गुन मुनाना चाहें तो किशन भगत जी, ये 500 वर्षों का जो संघर्ष था, वो पूरा हुआ, आप आज किस तरह के कैसा महसूस कर रहे हैं, इस पल को? बहुत अच्छा महसूस करें, और गर्व हो रहा है, और सबसे बड़ी खुशी इस बात की है, जो 500 वर्षे जिस वक्त का हम लोग जिस शन का इंतिजार कर रहे थे, वो हमारी पीड़ी में होने जा रहा है, हम लोग उसको देख पा रहे हैं, तो हमारे लिए गर्व की बात ह है, और ऐसे ही रोज दिवाली मनना चाहिए, हम यहीं चाहते है, रोज प्रभु का नाम ऐसे ही सभी के जुबा पर होना चाहिए, खिशन बगत जी, भगवान राम खिलिए आपने कोई और भी भजन तयार किया है, क्या आगे का प्लैन क्या है, अगर आपने तयार किया है, क्या है, तो मैं चाहूंगी कि दो लाइन आप और भी गुन गुना है, वैसे हम लोगों का जो है महाकाल भजन में हम लोग सबसे जादा होते है, महाकाल भजन हम सभी के हीट है, और कोशिश की ती राम राज्जे को लेकर तो राम राज्जे पर ग्रिपाबा ने कीBlue राम र पसंदी दा बजन एसे तो सारे ही पसंदे हैं कुछ सुनाएं आप मेरे दर्शकों के लिए अभी एक बजन बहुत काफी हीट हुआ था में वही वाला बजन आप सभी को सुना था जी अरे ना कोई मेसेज ना कोई काल अपने तो बस बाबा महकाल ना कोई पीए ना कोई सीए अपन तो बस तेरी भक्ती में जीए आलकी की पालकी जै बोलो महकाल की ता ती रहे जो तेरा डर ना माया और जनजाल का काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महकाल का बहुत खुबसुरत आपने गाया मैं चाहूंगी कि कुछ और भजन जो आपके पिटारे में हो और दर्शुकों को आप सुनारा चाहें उसको भी आप गुन्वरा सकते हैं हाजी हाजी इस भजन पर भी काफी प्यार मिला है महकाल की गुलामी मेरे काम आ रही है करीब दस करोड लोगों ने इस भजन को सुनाए और अश्रिवाद दियाए हाजी ओ मेरी भक्ती में है दम उनकी किर्पा में है दम क्या भी गालेगा मेरा जमाना ये जमाना मुझे छेडे ना जमाना में हूं भोले का दिवाना महकाल की गुलामी मेरे काम आ रही है है उनकी ही किर्पा से एकदम मस्ती जिन्दगी है और गुजराहूं जी धर से मुझे इज्जती मी लिये महकाल की गुलामी मेरे काम आ रही है बहुत खुब बहुत ही शांदार आपने गाया है किशन भगत जी भगवान राम के कृपा से आपकी ये गाना बहुत पॉपलर हुआ है आप बहुत बड़े पाइडान पर पहुच चुके हैं मैं चाहूंगी कि एक और भजन आप मेरे दर्शकों के लिए गुन-गुना है हाजी देखो करने और करवाने वाले तो सब बाबा है शब्द जो अते सरस्वती माता के और आवाज जो दिये सरस्वती माता ने दिये तो हमारा तो कुछ ही नहीं बस ये कृपा है एक जर्या है हम तो बाकी सब कुछ किर्पा है और इस किर्पा को लेकर ही हम लोग आगे चल रहे है और सबसे पहला भजन जिस भजन के मात्यम से मुझे पहचान मिली ती ये नाम मिला था मैं वही भजन आप सभी को सुनाता हूं जी ओ उजन के राजा कभी किर्पा न जरिया राजा महराजा कभी किर्पा न जरिया दुखिया पे डाल नारे ओ भोले राजा उजन के राजा कभी किर्पा न जरिया दुखिया पे डाल नारे ओ राजा महराजा कभी किर्पा न जरिया राजा महराजा कभी किर्पा न जरिया दुखिया पे डाल नारे खिशन बगजी बहुत इशांदार आपने बहुत यह अच्छा बजन हमें सुनाया आपने हमारे दर्शकूं के लिए भविशे के लिए आपको बहुत शुब कामना आए और जुनता टीवी पर जुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद लेकर आजबन और पवित्र कर्ण किया है इसके बाद पूजा शुरू हुई फिर प्रधान मंत्री मोदी ने अपने हाद से कुशा और शाल का खीचा मंत्रोचार के साथ श्री राम लिला के चर्णों में जल जोड़ा फिर अक्षत और पुश्व भी चड़ाए इसके बाद द प्रधान मंत्री यहाँ पर पूजा अर्चना करते हुए दिव्य दर्शन आपके तसवीर यहाँ पर दिव्य द्सिन अला। कि यह पर प्रधान मंत्री आप में भव्यता और दिव्यता का ये परिचे देते हुई जो तस्वीर है अपने आप में मंत्र मुक्त कर देने वाला है आप चौथी तस्विर देखरें राम रला की यहाँ पर आरती करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी नसर आ रहे हैं तो वहीं आपको बता दे कि राम रला को यहाँ पर दंडवत प्रणाम करते हुए प्रधान मंत्री नर यह तीन तस्विर आपके सामने है अविशेक बचन नजर आ रहे हैं आपको बता दे कि यहां पर कैलाश खेर भी नजर आ रहे हैं दूसरी तस्विर में आप देख पा रहे हैं योग गुरु राम देव भी आपर नजर आ हैं ध्रेंदर शास्त्री भी नजर आ रहे हैं कई बड़े दिगज आज के इस उत्सव में इस भव्यता में इसके परिचायक बनने के लिए यहां पर पहुंचे हुए थे यह तस्वीर अपने आप में यह दर्शाता है कि 500 साल का जो यह संघर्षता वाज बिल्कुल यहां पर पुरा होता हुआ नजर आ रहा है एकुर जहां धर्मनकरी आयोतिया सजाया गया तो ही दूसरी और उत्राखन में राम में का महल नजर आ रहा है प्रदेश के विभिन जिलों में बक्ती के कई रंग देखने को मिल रहे हैं मंदिरों में हवान भजन से लेकर किर्टन तक किये जा रहे हैं हर कोई राम के रंग में यहां पर रंगा हुआ है यह दो तस्वीर खलवानी और हरीद्वार यह दुनों तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह से यह राम को लेकर यहां पर सजा हुआ है बिलकुल रोम रोम में यहां पर राम नजर आ रहे कोई नाजते गाते हुए उत्सव मना रहा है तो कोई यहां पर भगवान को यहां पर नाम लेते हैं मंदिर में पूज़ा अनुष्टान की भव्य तैयारी कि गई है मौक्यमंतरि पुश्क शंघामि ने सुबह मुख्यमंत्री आवास इस्तित दिवाले में श्री राम मंदिर प्रान प्रतिश्टा के शुब और सर पर श्री राम चरित्र मानस की चौपाईयों का पाथ किया है इसके बाद उन्होंने आवास परिसर में इस्तित गौशाला पहुंचकर गौवमाता की सेवा भी क है इस दोरान मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के कुशल नेत्रितों में श्री राम मंदिर के रूप में सनातन स्रम्स्कृति की वैबों की पुन्रस्थापना का साक्षी बनना हम सभी खेलिए परमसवभाक्य का शन है हम कथा सुनाते रामसकल गुणधाम की ये रामायन है पुन्य कथाशी ही राम ये रामायन है पुन्य कथाशी ही राम पुन्य को ये राम मंदिर प्रतिष्टा को लेकर पूर्यदेश भार में कारेक्रम अयोचित किये गए वहित्राखन के सभी मंदिरों में सुबस नहीं लोगों का ताकालि लगा हुआ उत्राखंड सरकार के सभी मंत्री अलग-अलग मंदिरों में वर्चुल माध्यम से राम मंदिर प्रान प्रदेश्टा के कारेक्रम से जुड़े तो ही आपको बता दे कि मुख्य मंत्री पुष्कर संग्दामेवी देरादुन के टाप केश्वर मंदिर में सब परिवार पहु देव भूमी के हरे एक बच्चे के मन में भगवान राम बिरास्ते हैं उसके हरदय में राम बिरास्ते हैं यहां का कंकड कंकड संकड है और देव भूमी के लोगों के लिए एक अपार उत्सा अपार खुसी और सौनिम ये दिन था च्छन था पूरे देव भूमी के लोगो ने इस पूरे पक्वाडे को भगवान राम को समर्पित किया और जगा जगा भजन, कीर्टन, स्वच्चता, भ्यान, राम धुन, दीपोच्छव इसके रूप में मनाया है आयोधिया में राम मंदिर में आज राम रला की प्रान प्रतिस्था हो गई है, भगवान राम विराजमान हो गए, राम रला की प्रान प्रतिस्था का आयोचन, 16 जन्वरी से ही शुरू हो गए थे, मुख्य प्रान प्रतिस्था की पूझा आयोधिया के राम मंदिर के गर्व जोशी ने शिर्कत की है, इस मौके पर रामळुला के दर्शन कर, सबी लोग अभी भूत हुं गये। इस मौके पर कैबिनेट मंत्री गनेश जोशी ने कहा है कि दो फरवरी को मुख्यमंत्री पुश्कर संग्धामी अपनी कैबिनेट के साथ आयोधिया जाकर राम रला के दर्शन करेंगे आज का दिन इतिहास में श्वड़क्ष्यू में दिखाए जाएगा पांसो गर्श की तवश्या के बाद आज अपने आथन पर विराजे हैं आज विदिवत विदिविधान के साथ उसकी प्रांप्रतिष्टा हुई है देश के वधार मत्ति नरेंद्र मोदी जी रास्ति उसेवसेशन के संचालक सरसंचालक मोहन भागवत जी और उत्रवदेश के मुख्यूत्री योगिंजी द्वारा का विज़ो लुकारपड किया गया और आज राम के दर्शन करते से लोग अभी भूत है आज आयोध्या में श्री राम जनम्भू में मंदिर में आलावकिक प्रान प्रतिस्टा के मौके पर पूरादेश राम की भक्ती में लीन है ऐसे में हरीपूर यमना घाट पर अनूटी छट्ठा देखने को मिली है विकास नगर के हरीपूर में यमना घाट पर लोग पंचायत जमुना तिर्थ समीती ने शिला संग्रह कारिक्रम का योजन किया गया इस कारिक्रम में समीती से जुड़े सदस्यों ने विधी विधान से पूजा अर्चना कर शिलाओं पर जय शिराम मा जमुना कृष्णधाम आदी लिखकर शिलाओं का संग्रह किया है मानियता है कि एक समय में हरीपूर भी हरिद्वार की तर्च पर तिर्थ के रूप में विक्सित था जिसका उलेख वेदों और पुराणों में बढ़नी थे बन यह यह तो जैने युगों के वाद यह आउसरा आया है युगों के बाद और अज पुरा भारत तो ही पुरा बिश्व राम मय है और वैसे भी पालन सृरी नाम और चिस्ष्डि के पालनहार हे इस्षव के पालनहार था। जाए है इससे जादे बाद उत्साओं का और डिव्य कोई और कारीक्रम जीवन में कभी हो नहीं सकता है अध्याशिक मोगा के पूरे हंदुस्तान में दीपा वाली जैसा जैसे हम दीपा वाली मनाते हैं वैसी पूरे हंदुस्तान में जैसा जला है और आज तो सिरिष्टी के कणण में परभू सिरी राम जी जैसे चारो कोनों में गिराजमान है तो इसलिए मैं एकी सब्सक्राण प्रतिश्टा की दिग्रे है वा इस समय गर्व ग्रे में असापना होगी उत्रकाशी में राम वातिका का उद्गाटन किया गया है इसके साथ ही वातिका में तुलसी और उद्राक्ष के पौधी भी लगाए गये इस दोरान शित्रिय विदायक सहीत तमाब लोग मौजूद रहें वहें विदायक सुरिष जवहान ने कहा है कि विकास भवन के मुख विकास अधिकारी की पहल पर राम वातिका का निर्माण किया गया जुसका आज उद्गाटन किया गया है कि आयोध्या में रामलला के विरच्वान हो चुके हैं प्रान प्रतिष्टा कारिक्रम के बाद शांदार तस्विर उत्राखंड की हल्दवानी से सामने आ रही है जहां रामभक्त बेहत खुश और उत्साहित नजर आए परमपरिक वैश्बुसा में पिछोडा पैनी यहाँ पर लगाकर यानी शुब मंगल गीत भी गाई है इस मौके पर महिलाओं ने कहा है कि यह बहुती सवभागी की बात है कि हम और हमारे आने वाली पढ़ी श्री राम भगवान की स्वागत कर रहे हैं देखिए जुनता टिवे से संबदाता संजे प्रसाद की एक खास रिपोर्ट अज आज लुए राम लगां के प्रान परकिस्टा हुई है मन्दिर राम मंदिर का उदाटन वह है पुरे देजबर में हर्च उल्लास है तो हमारे यह कुमाओं में भी देखने को मिला है हम लोगों ने भी पूरे देजबर जैसे जिस तरीके से आँछ उत्सव मना रहे है कर रहा है हम लोगों ने भी यहां पर जो घोड़ा चाच्छी का कारिकरण हो रहा है तो आप सभी को बढ़ाईया देती हुआ बहुत हुशी है बहुत हुशी है और अदरीनिया शिरीमान नरंदर जी पढ़ार मंतरी नरंदर जी को मेरा पहला उसके बाद उन्होंने इतना बहुत खुशा है जब भी सिफकार ही किया जाता है तो इसके लिए बोड़े वह चाजरी काई जाती है तो हम श्री नाम प्रतिष्टा में इसी तरह मना रहे हैं अस्बूलेटि मेरे साधित आ है नमस्कार मेरी जुवरी की मादाश कुले के लिए हावादी